हे हेलो दोस्तों, मैं हूं मृण्मय, the dark talks के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, इमेजिन करो कि आप कॉलेज या ऑफिस से बाहर आए हो और आपको बहुत ज़्यादा भूख लग रही है और सड़क के ठीक सामने ही एक बंदा गर्मा गर्म बर्गर्स बना रहा है। उसके बर्गर की खुशबू आपको उसके दुकान तक बुला रही है। आप उसके दुकान पर जाते हो, बर्गर देखकर आपके मुंह में पानी आता है। आप बर्गर खरीदते हो और उसको खाते हो और वो बर्गर खाकर आपको ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में पहले कभी इतना टेस्टी बर्गर नहीं खाया। लेकिन दोस्तों, एक बार के लिए भी आप लोग नहीं सोचते हो कि ये बर्गर बनाने वाला है कौन, ये कहाँ से आया है, कहाँ का रहने वाला है। और आज के बाद आप रोज़ उसके पास जाते हो और उसका बर्गर खाते हो क्योंकि उसका बर्गर कुछ डिफरेंट था। लेकिन दोस्तों, एक दिन आपको पता चलता है कि वो बर्गर वाला अरेस्ट हो गया है, पुलिस ने उसको पकड़ लिया है। और उस बर्गर वाले को पुलिस ने इसीलिए पकड़ा क्योंकि वो अमेरिका का बहुत बड़ा सीरियल किलर था। उसने तेरह लोगों की हत्या कर दी थी। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, जिन लोगों को उसने मारा, जिन लोगों को उसने अपना शिकार बनाया, उनके ही मांस से उसने वो बर्गर बनाया जो आप लोग इतने दिनों से चाव से खा रहे थे। यानी कि वो अपने इस थैले में इंसानी मांस से बने हुए बर्गर लोगों को खिलाता था। और इस बर्गर बनाने वाले का नाम था joe metheny. और ये कोई काल्पनिक कहानी नहीं बल्कि एक सच्ची कहानी है। और मैं बस उम्मीद ही कर सकता हूँ कि भगवान करे कि ऐसा किसी के साथ ना हो। दोस्तों, ये कहानी है अमेरिका के Baltimore की। यहाँ joe metheny नाम का ये आदमी रहता था। पेशे से ये एक फोर्कलिफ्ट ड्राइवर था। फोर्कलिफ्ट जो होता है उसकी तस्वीर आप देख रहे होंगे स्क्रीन में। ये एक गोडाउन वगैरह में यूज होने वाला व्हीकल है जो सामान को इधर उधर ऊपर नीचे लेके जा सकता है। और जिस जगह पर वो काम करता था, यानी कि जिस फैक्ट्री में, उसी के मैनेजर ने joe metheny को फैक्ट्री के ही प्रीमाइस या कैंपस में एक रहने की जगह दी थी। और joe metheny जो था वो रहता था किसी घर या क्वार्टर में नहीं, बल्कि उसका एक बहुत बड़ा ट्रक था। उसी ट्रक को ट्रेलर बनाकर वो वहीं पर रहता था और उसी ट्रेलर को उसने एक फूड जॉइंट या फिर बर्गर जॉइंट बना के रखा था। दिन भर वो नौकरी करता और शाम को वो ये बर्गर की दुकान चलाता, जहाँ पर इंसानी मीट के बर्गर मिलते थे। वो मीट को सीधा पैटी नहीं बनाता था, बल्कि इंसानी मांस को दूसरे जो मांस है उनके अंदर मिलाकर वो बेचता था, ताकि किसी को कुछ भी पता ना चले। इस फूड ट्रक को खोलने के पीछे उसका इरादा ये था कि वो एक बहुत बड़ा सीरियल किलर था जिसके बारे में अभी किसी को नहीं पता, तो बॉडीज़ को डिस्पोज करने का ये सबसे अच्छा तरीका था। जब आप उस इंसानी मांस से बने हुए बर्गर्स खाते थे तब आप joe metheny की हेल्प कर रहे होते थे बॉडी को डिस्पोज करने के लिए। और उसके अलावा उसका ये फूड जॉइंट इतना ज़्यादा चल गया था जिससे उसको काफ़ी पैसे आ रहे थे और वो एक बहुत बड़ा ड्रग एडिक्ट भी था और इन पैसों से वो आराम से कोई भी ड्रग्स खरीद सकता था। लेकिन दोस्तों, एक दिन सन 1996 में पुलिस joe metheny को अरेस्ट कर लेती है और फिर सभी को पता चल जाता है कि ये इतना बड़ा सीरियल किलर था। ये ना सिर्फ एक सीरियल किलर था बल्कि एक सीरियल रेपिस्ट और कैनिबल भी था। मतलब ये खुद भी इंसानी मांस खाता था।
जब वो पकड़ा गया तब उसका कहना था कि ये इंसानी मांस ही था जो लोगों को दूर दूर से उसके बर्गर जॉइंट में खींच कर लेके आती थी। तो दोस्तों, ये कहानी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और उम्मीद करता हूँ ये कहानी आप लोग अंत तक ज़रूर देखेंगे। तो इस कहानी को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि मेरे चैनल पर कोई भी नया अपडेट आए आपको तुरंत पता चल जाए। और दोस्तों, इस चैनल में मैं काफ़ी मेहनत करता हूँ, इतनी सारी अनकॉमन real crime के केसेस आपके सामने लेके आता हूँ, तो आप भी मेरी मदद कीजिए मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए ताकि मैं भी एज ए यूट्यूबर ग्रो कर सकूँ। और ये सिर्फ मेरा चैनल नहीं दोस्तों, हम सब का, आपका भी चैनल है, तो इसको ग्रो करने में मेरी मदद ज़रूर कीजिए। दोस्तों, joe metheny के क्राइम्स के बारे में जानने से पहले उसके अर्ली लाइफ, उसके बचपन के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, क्योंकि तभी हम समझ सकेंगे कि ये बाद में इतना बड़ा ये सीरियल किलर साइकोपैथ क्यों बन गया। joe metheny का जन्म हुआ था 1955 में। इसका जो परिवार था वो काफ़ी एक गरीब परिवार था और इसके परिवार में इसके माता-पिता और उनके छः बच्चे थे। joe का जो चाइल्डहुड था वो काफ़ी ख़राब था और ज़्यादातर सीरियल किलर्स की लाइफ अगर हम देखें तो उनका चाइल्डहुड बहुत ही ट्रॉमेटिक होता है, जिसकी वजह से मतलब बाद में वो ऐसे बन जाते हैं। तो joe का भी कुछ ऐसा ही था। उसके फादर एक बहुत बड़े शराबी थे, वो हमेशा शराब के नशे में रहते थे और joe की जो माँ थी वो बहुत बड़ी ड्रग एडिक्ट थी। जब joe सिर्फ छः साल का था तब उसके फादर की डेथ हो गई एक कार एक्सीडेंट में। उसके बाद जो पूरा परिवार था यानी कि छः बच्चे, उनकी परवरिश करने के लिए joe की माँ ने बहुत मेहनत की। वो तीन या चार जॉब करते एक ही दिन में। हालांकि वो एक ड्रग एडिक्ट थी, लेकिन अपने बच्चों को खाना खिलाने के लिए या फिर स्कूल वगैरह भेजने के लिए वो काफ़ी मेहनत करती थी, लेकिन इसके वजह से वो उन बच्चों को ज़रा भी टाइम नहीं दे पाती। और जो जब छः साल का था उसको उसके माँ या मम्मी पापा चाहिए होते थे, लेकिन उसको वो प्यार नहीं मिला। जब joe को पकड़ा गया तो कोर्ट में जब उसको ये सब बातें पूछी गई तो उसने कहा कि उसके मतलब जो मम्मी थी वो ज़रा भी उसका ध्यान नहीं रखती थी और हमेशा बाहर ही रहती थी। और उसने कोर्ट को कहा कि जो फॉस्टर होम थे यानी कि किसी दूसरे के घर में भेजना, ये joe के साथ बचपन में किया गया। लेकिन दोस्तों, इस स्टेटमेंट को joe की माँ कंट्राडिक्ट करती है। वो कहती है कि मैंने इन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की और इनको जितना हो सके अच्छी लाइफ और अच्छा खाना देने की कोशिश की। तो joe जो है वो झूठ बोल रहा है। तो अभी हमको मतलब पता तो नहीं है कि असली बात क्या है, लेकिन joe को देखते हुए लगता है कि उसकी माँ ही सच बोल रही थी। जब joe metheny सिर्फ अठारह साल का था और उस समय सन हुआ था 1973, तब वो अमेरिकन आर्मी में चला गया था। आर्मी में जाते ही उसको वियतनाम भेज दिया गया था, क्योंकि उस समय शायद जो वियतनाम वार हो रहा था वो हो रहा था। अब दोस्तों, वैसे तो कई लोग आर्मी में जाके सुधर जाते हैं, कई लड़के, लेकिन joe के साथ उल्टा हुआ। वो आर्मी में जब गया तब उसको वहाँ पर हेरोइन की लत लग गई। और हेरोइन ऐसी ड्रग है दोस्तों जो बहुत ही ज़्यादा सुपर एडिक्टिव होती है। तो joe को इसकी बहुत बुरी लत लग गई। वियतनाम से वापस आने के बाद वो अपनी माँ से कभी कभार ही कांटेक्ट में रहने लगा और धीरे धीरे वो कांटेक्ट भी काफ़ी कम हो गया था। उसकी माँ कहती है कि जो एक अच्छा बच्चा था बचपन में, लेकिन उसने जो ये ड्रग एब्यूज शुरू कर दिया था, इसकी वजह से उसकी पूरी ज़िंदगी ख़राब हो गई थी। अब उसके आर्मी से वापस आने के बाद की ज़िंदगी देखते हैं। आर्मी से वापस आने के बाद अब जो कोई नौकरी की तलाश थी, क्योंकि पैसे तो कमाने ही थे, तो वो यहाँ वहाँ छोटी मोटी नौकरियाँ करने लगा, जैसे कोई लेबर की या फिर ट्रक ड्राइवर की या मिस्त्री वगैरह की। और अभी तक जो एक बहुत बड़ा आदमी बन गया था, बड़ा मतलब एज में नहीं बल्कि शरीर से, वो करीब 400-500 पाउंड का हो गया था, 6.1 फुट टॉल और पूरी तरह से ओवरवेट। और वो इतना बड़ा दिखता था कि लोग उसको मजाक में टाइनी करके बुलाते थे। आर्मी से वापस आने के बाद जो की जो ड्रग्स यूज़ थी वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई थी और वो ड्रग खरीदने के लिए कुछ भी करने को रेडी था। और उसके जो दोस्त वगैरह थे जिनके साथ वो घूमता था, वो सभी के सभी ड्रग एडिक्ट और होमलेस लोग थे। जो जितने भी पैसे कमाता था वो सब हेरोइन, कोकेन और क्रैक कोकेन में उड़ा देता था। लेकिन दोस्तों इस बीच ऐसा हुआ कि अपने काम के दौरान ही वो एक लड़की से मिला। उस लड़की से पहले उसकी दोस्ती हुई, उसके बाद प्यार हुआ और फिर इन दोनों ने शादी कर ली। और शादी होने के बाद इनका एक बेटा भी पैदा होता है। ज़िंदगी में पहली बार जो के लाइफ में कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन ये स्टेबिलिटी ज़्यादा टिकने वाली नहीं थी, क्योंकि जो अब भी ड्रग एब्यूज़ करता था और उसकी पत्नी जो थी वो भी बहुत बड़ी ड्रग एडिक्ट थी। सन 1994 में जब एक दिन वो काम से घर वापस आता है तो देखता है कि उसके घर में कोई नहीं है। जो की वाइफ उसके बेटे को लेकर उसे छोड़कर घर से भाग गई थी। अब जो को शक हुआ कि उसकी जो वाइफ थी वो उसका एक बॉयफ्रेंड था, तो उस बॉयफ्रेंड के साथ ही वो भाग गई होगी। तो जो को मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अपने बेटे को भी लेके चली गई थी। जो को अब इतना ज़्यादा गुस्सा आया कि उसके आने वाले और कुछ महीनों में वो पागलों की तरह उसकी वाइफ और उसके बेटे को रास्तों में ढूँढने लगा और ऐसी जगहों में ढूँढने लगा जहाँ पर जो, जो शेडी वाले डार्क वाले इलाके होते हैं, जहाँ पर वो ड्रग्स वगैरह ओपनली लेते रहते हैं, उन जगहों पर आने वाले कई महीनों में जो उनको ढूँढने लगा। एक दिन दोस्तों उनको ढूंढते ढूंढते जो एक ब्रिज के नीचे चला गया। उस ब्रिज के नीचे जगह होती है जहाँ पर कई लोग ड्रग्स लेते हैं। ये तो मतलब हर शहर में इस तरह के ब्रिज होते हैं। तो ऐसे एक ब्रिज के नीचे जो जाता है देखने के लिए कहीं उसकी पत्नी तो ड्रग्स नहीं ले रही वहाँ पर, तो उसको वहाँ पर दो होमलेस लोग मिलते हैं। जो उनको पूछता है कि इस औरत को उसका फ़ोटो दिखाता है पत्नी का, बोलते हैं कि इसको कहीं पे देखा है क्या, तो वो लोग बोलते हैं नहीं हमको नहीं पता, और शायद वो लोग कुछ अच्छी से जवाब नहीं देते हैं। तब जो को, जो पहले से ही इतना गुस्सा था, उसको इतना ज़्यादा गुस्सा आता है दोस्तों कि वो एक कुल्हाड़ी लेके आता है और उन दो लोगों को वहीं पर काट कर मार डालता है। सिर्फ इतना ही नहीं, जब वो इनको मार रहा था तब पास में एक फिशरमैन भी था। अब जो को लगा कि उस फिशरमैन ने ये सब देख लिया होगा शायद और वो पुलिस को बता देगा, इसीलिए दोस्तों जो ने उस आदमी को भी मार डाला। यानी कि एक ही समय में उसने तीन तीन खून कर दिए। ये तीन तो उसने खून किए, लेकिन दोस्तों ये उसका पहला खून नहीं था। उसका पहला खून तो वो उससे पहले 1994 में ही कर चुका था, एक 39 ईयर ओल्ड औरत की। उस औरत को जो ने इतनी बुरी तरह से मारा कि मतलब उसके शरीर के चिथड़े कर दिए जो ने। उसके बाद जिस फैक्ट्री में वो काम करता था उसी के ही कैंपस में जो ने गड्ढा खोदा और उस औरत की बॉडी को वहीं पर गाड़ दिया। दो साल तक उस औरत की बॉडी उसके ही ऑफिस के या फिर फैक्ट्री के कैंपस में थी। उसके बाद एक दिन पता नहीं जो को क्या हुआ, वो फिर से गया, जो ग्रेव था उसको फिर से खोदा और जो बॉडी दो साल पुरानी वो मतलब कंकाली हो गई थी, उसका सर धड़ से अलग किया और सर कहीं डस्टबिन में फेंक दिया और जो बॉडी के पार्ट्स थे वो पास ही के एक रिवर में फेंक दिया। अब दोस्तों जो उस ब्रिज के नीचे उसने तीन लोगों का खून किया था, उस खून के जुर्म में जो को गिरफ्तार किया गया। उसको डेढ़ साल या दो साल की सज़ा भी हुई, लेकिन बाद में उसको रिहा करना पड़ा क्योंकि जो बहुत शातिर भी था, उसने कोई भी सबूत नहीं रखा था। उसने उन बॉडीज़ को बिल्कुल चॉप करके पास के रिवर में डाल दिया था और पुलिस के पास ज़्यादा कुछ फिजिकल एविडेंस थे भी नहीं, जिसकी वजह से पुलिस ये केस हार गई और दो साल बाद जो जेल से रिहा हो गया। अब जिस वजह से जो इतना ज़्यादा गुस्सा हुआ था और सड़कों पर घूमता रहता था, यानी कि उसकी बीवी और उसके बेटे को ढूंढने के लिए, उस चीज़ का आंसर भी जो को एक्चुअली मिल गया था जेल से बाहर आने के बाद। हुआ ऐसा था कि उसकी जो पत्नी थी वो एक ड्रग एडिक्ट थी और वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ भागी थी, लेकिन उसका जो बॉयफ्रेंड था वो भी मतलब ड्रग एडिक्ट थे ये सभी लोग। तो वो लोग इतना ज़्यादा ड्रग एडिक्ट थे और जो बच्चा था छः साल का, यानी कि जो का बेटा, उसको बिल्कुल इग्नोर करते थे। तो पुलिस ने उनको भी पकड़ लिया और जो बेटा था उसको कहीं पे अनाथ आश्रम में डाल दिया और जो पत्नी थी उसको शायद जेल भेज दिया होगा। तो ये चीज़ भी जो को एक क्लोजर तो मिल गई थी और ये एक ऐसा पॉइंट था जिसमें जो अपनी ज़िंदगी को टर्न अराउंड कर सकता था। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना कि जैसे शेर अगर इंसान का शिकार करता है तो उसके मुंह में इंसानी खून लग जाता है, इसी तरह से सीरियल किलर के मुंह में भी खून लग गया था। और जो ने देखा कि तीन लोगों को या चार लोगों को मारने के बाद भी वो आराम से अभी जेल के बाहर है, तो उसको एक अजीब सी मतलब जो हौसी जो सनक है उसके सर पर चढ़ गई थी और वो अभी रुकने वाला नहीं था क्योंकि उसका खून करके मज़ा आ गया था। अब लोगों का खून करना उसके लिए एक हॉबी जैसा हो गया था। वो अपना शिकार इस तरह से ढूंढता था कि जो सेक्स वर्कर लड़कियां होती थी वो सड़क पर इधर उधर घूमती रहती थी और उनको उठाना या अपने घर पे लेके आना बहुत ही आसान होता था और ज़्यादातर उनके कोई रिलेटिव्स ही नहीं होते थे, यानी कि अगर वो लोग गायब भी हो जाए तो भी पुलिस को कंप्लेन करने के लिए कोई होता नहीं था। तो जो ने ज़्यादातर ऐसी ही लड़कियों को अपना शिकार बनाया। 1995 में उसने इस तरह के कई सेक्स वर्कर्स को अपने पहले घर लेके आया, उनका शारीरिक शोषण किया, उसके बाद उनका खून किया और उनके बॉडीज़ को चॉप करके उनके मांस को टपरवेयर जो कंपनी है उसके जार्स में रखा और उन्हीं मीट को टाइम बाय टाइम वो अपने बर्गर्स में मिलाता रहा। जो बर्गर इतना सही बनाने लगा कि दूर दूर से लोग उसके बर्गर्स खाने आने लगे और उसके पास काफ़ी पैसे भी हो गए थे ये ह्यूमन बर्गर्स बेच के। लेकिन किसी को भी ज़रा सा भी डाउट नहीं हुआ कि ये आदमी मीट में कुछ अलग मिला रहा है। उसने पुलिस को बताया कि इंसानी जो मांस होता है वो सुअर के मांस की तरह होता है, इसीलिए लोगों को कुछ पता नहीं चलता। उसने पुलिस को यहाँ तक कहा कि अगर अगली बार आप किसी मतलब दूर दराज जगह पर जा रहे हो, किसी अननोन प्लेस पे जहाँ पे कोई भी पहचान वाला नहीं है, तब अगर वहाँ पर कोई आदमी बर्गर बना रहा है या मीट की कोई चीज़ बना रहा है तो इस मीट को काफ़ी ध्यान से या सोच समझ कर ही खाना, क्या पता उसमें इंसानी मांस हो। और ये एकदम लिखी हुई चीज़ है, एक रिटर्न जो पुलिस की डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें उसने ये बात कही है। दोस्तों, joe metheny को 1996 में फाइनली अरेस्ट किया गया। वो अरेस्ट ऐसे हुआ कि उसने एक सेक्स वर्कर जिसका नाम था रीटा कैंपर, उसको अपने घर पर बुलाया और फिर वो उसका शोषण करना चाह रहा था। उसने रीटा पर काफ़ी हमला किया, लेकिन जो रीटा थी, जहाँ पर जो रहता था एक ट्रेलर था, उसकी खिड़की से वो भाग गई और उसने पुलिस को इत्तला कर दी और फिर पुलिस आकर joe को गिरफ्तार कर लेती है। इस बार भी पुलिस के पास joe के खिलाफ ज़्यादा फिजिकल एविडेंस थे नहीं, लेकिन इस बार joe भी शायद मतलब खुद को पकड़वाना ही चाहता था, इसलिए उसने पुलिस के सामने सभी के सभी कुछ कन्फेस कर दिया। joe ने कन्फेस किया कि उसने तेरह लोगों की हत्या की, जिसमें से ज़्यादातर लड़कियां ही थी, लेकिन पुलिस को सिर्फ तीन केसेस में ही फिजिकल प्रूफ्स मिल सके। अब उसका केस कोर्ट में चलता है। 1998 में उसको सजाए मौत दे दी जाती है। लेकिन फिर से आप लोग तो जानते हैं जस्टिस सिस्टम में कई तरह के लूप होल्स होते हैं, तो उसी तरह के लूप होल्स ट्राई करके या फिर जो गुहार लगा लगा के जो कि जो डेथ सेंटेंस है उसको लाइफ सेंटेंस में तब्दील कर दिया गया। जब joe का केस कोर्ट में चल रहा था दोस्तों, तब कोर्ट वालों के सामने joe ने एक बहुत ही एक सिनिस्टर बात कही थी और वो बात अभी मैं पढ़ के सुनाता हूँ। The words I am sorry will never come out because they would be a lie. I am more than ready to die for what I have done so that God can जज me and send me to hell for all of time. I just enjoyed it. उसने कहा कि मैं जो विक्टिम्स है उनके परिवार वालों को सॉरी नहीं बोल सकता, क्योंकि अगर मैं सॉरी बोलूँगा वो एक बहुत बड़ा झूठ होगा, क्योंकि जब मैंने इन लोगों का खून किया तो मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा था। उसने फिर कहा, the only thing I regret is that I didn't get to kill those two motherfuckers I really wanted to kill, and that's my ex girlfriend and the jerk she is now with. यानी कि joe ने काफ़ी लोगों को मारा, लेकिन जिनको वो सही में मारना चाहता था, यानी कि उसकी जो एक्स गर्लफ्रेंड थी या एक्स वाइफ थी और उसके बॉयफ्रेंड को। तो सोचिए दोस्तों, जब उन लोगों ने ये स्टेटमेंट सुना होगा तो उनको कैसा लगा होगा। 1998 में उसको डेथ सेंटेंस मिली थी और 2000 सन 2000 में उसके डेथ सेंटेंस को लाइफ सेंटेंस कर दिया गया। उसके बाद वो जेल में रहा, वहीं पे वो रहता रहा, कुछ भी अपडेट नहीं था। लेकिन 5 अगस्त 2017 में जब पुलिस जो के सेल की जांच कर रही थी तो उन्होंने देखा कि जो नीचे पड़ा हुआ है। जब उसको हॉस्पिटल लेके जाया गया तो वहाँ पे उसको डेड डिक्लेयर किया गया। किसी वजह से, शायद हार्ट अटैक की वजह से जो की मौत हो गई। वो उस समय 62 इयर्स का था। और इस तरह से दोस्तों, इस इतने खतरनाक कैनिबल serial killer की मौत हो जाती है और इस joe metheny की कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है। दोस्तों, एक बार मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये joe metheny या फिर जेफरी डामर हो या फिर टेड बंडी हो, ये सभी के सभी लोग इस दुनिया के बहुत ही सिक लोग हैं, मतलब बहुत ही ईविल लोग हैं। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि ये लोग ईविल बन के ही पैदा हुए हैं। कोई भी आदमी मतलब बदमाश या इस तरह का पैदा नहीं होता, लेकिन जब उसका बचपन ही अच्छी तरह से नहीं गुजरता है, जब उसको उस तरह के संस्कार, उस तरह की बातें ही उसने नहीं देखी होती है, तो बाद में तो बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि वो समाज में कुछ अच्छा कर पाए। joe metheny की जो ये मर्डरस क्राइम स्प्री थी, उसके जो बीज हैं वो उसके बचपन में ही डल चुके थे। जब उसका बाप एक बहुत बड़ा शराबी था, वो अपने बच्चों को कुछ भी लेके नहीं दे सकता था। उसकी माँ वो तो कहती थी कि वो बहुत केयर करती थी, लेकिन जो का कुछ अलग कहना था। और उसके बाद अंत में जब पहली बार उसको प्यार हुआ तो वो गर्लफ्रेंड भी उसको छोड़कर चली गई। तो सभी के सभी लोगों ने उसको बिट्रे किया। और जो तो ऑब्वियसली पहले से था ही थोड़ा साइकोपैथ, और जब ये सब उसकी लाइफ में हुआ तब उसने मतलब एक कैटलिस्ट का काम किया। लेकिन दोस्तों, इंसानी मांस को बर्गर में डालकर लोगों को खिलाना, बेचना और उससे पैसा इनकम करना, ये तो कुछ और ही अलग ही लेवल की चीज़ है। तो दोस्तों, यही कहानी थी आज की। होप करता हूँ ये कहानी आपको पसंद आई है। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और मैं माफ़ी चाहता हूँ कि काफ़ी देश के मतलब गैप में वीडियोज़ आ रही है, लेकिन दोस्तों मैं प्रॉमिस करता हूँ कि इस तरह से वीडियोज़ आती रहेगी और आप लोग भी अपना पूरा सपोर्ट बनाए रखिए। बहुत ही जल्द मिलता हूँ इस तरह की एक और नई कहानी के साथ। Till then thank you so much.